एक बार एक सादू से एक समराट बहुत प्रभावित हो गया। जापान की घटना है ये। जब भी समराट अपने कोड़े को लेकर अपने राज्ये का चक्कर लगाने के लिए निकलता तो उस सादू को रोज देखता। वो सादू एक व्रिक्ष के नीचे बैठा रहता, अप जब भी उसके पास से अपने गोडे पर सवार होकर निकलता तो वहाँ पर वो एक बार जरूर रुक जाता। उस सादू को देखे बिना उससे न रहा जाता था। छुपकर वो उस सादू की मस्ती को देखता और फिर वहाँ से चला जाता। देरे देरे इतना रसाने लगा उस सादू में कि समय कब बीथ जाता था उसे पता ही ने चलता था। वो समराट चुपचाप एक जाड़ी के पीछे चुपकर उस सादू की मस्ती देखा करता था। उस सादू की मस्ती ऐसी थी कि समराट जब उसे देखता तो वो भी मस्त होकर अपने घर लोटता। ये रो इस व्रिक्ष के नीचे आप बारिश में कैसे रहोगे, मेरे महल में चलो, उस पर किरपा करो, मुझे सेवा का उसर दो, ये सुनते ही वो सादू उठकर खड़ा हो गया, अपनी जोली उठाली और कहा कि चलो, ये देखकर समराट को बड़ा सदमा लगा, समराट कहतो रहा था क महल चलो, लेकिन प्रसन होता ये सुनकर की फकीर कहता, कैसा महल, कहां का महल, हम जहां हैं, वहीं मस्त हैं, हम महल वगयरा में नहीं रह सकते, हमने तो कपड़ों का त्याग किया है, समराट के मन में तो ये सब सुनने की इच्छा थी, अगर सादू ने ऐसा कहा होता, तो समर मैंने कोई गलती तो नहीं कर दी, इस आदमी ने मेरे साथ कोई चालवाजी तो नहीं की, ये कोई महल में गुषने की तरकीब तो नहीं लगा रहा, कि यहां पर बैठ कर बांसूरी बजाता रहा, और कहीं ये इसका बांसूरी बजाना, ये मस्ती में नाजना, ये कहीं तो नहीं कहा एक बार भी कि नहीं, मैं बहुत मज़े में हूँ, क्या बारिश, क्या सर्दी, हमारे लिए सब एक है, समराट ने सोचा कि क्या सादू है ये, आराम की बात आते ही तुरंत हाँ बोल दी, समराट के मन का सारा भाव ही खत्म हो गया, समराट ये सब सोची रहा था क तक समराट के गोडे पर चड़ कर बैठ गया, समराट को जिन्दगी में पहली बार पैदल चलना पड़ा, जबकि वो सादू बड़े मज़े से गोडे पर बैठ कर जा रहा था, समराट के दिल को बड़ी चोट लगी, कि ये तु मैने बड़ी जल्दबाजी कर दी, बहुत बड़ी घलती हो गई। लेकिन समराट अब अपने बात से पलट भी नहीं सकता था क्योंकि वो अपने वचन का पक्का था। समराट के मन में उसके लिए आदर पैदा हो गया था कि एक कैसा गजब का त्यागी है। सादू तो विरिख्ष के नीचे भी बांसूरी बजाता था और महल में आकर भी वो बांसूरी ही बजाता था। लेकिन अब वो मकमल के गद्धों पर बैठ कर बांसूरी बजाता था। ये सब देखकर समराट की छाती पर साप लोड़ जाता था कि कहां का आदमी मैं उठा लाया। ये कोई सादू ही है। समराट से भी ज्यादा शान से ओ रहता था। समराट को तो कुछ चिंता फिक्र भी थी। आखिर अपना सामराज्य, अपना महल, अपनी दन, दोलत, लेकिन उस सादू को तो कोई चिंता नहीं थी, वो तो बांसूरी बजाए, नाचे, मस्त भोजन करे। छै महीने किसी तरह समराट ने बरदास्त किया, लेकिन बात बढ़ती गई, समराट के लिए सेहना मुश्किल हो गया, एक दिन समराट ने कहा, महराज, एक निवेदन कर अब मुझ में और आप में क्या फरक है? सादू ने कहा, फरक जानना चाहते हो, समराट ने कहा, हा महराज, सादू ने कहा कि तुम 6 महीने क्यों खालतू परेशान रहे, ये बात तुम्हें उसी वक्त पूछ लेनी चाहिए थी, जब मैं गोड़े पर बैठा था, क्योंकि मै मैंने तो देखी लिया था, कि ये बात तुम्हारे मन में उसी वक्त उठ गई थी, जब मैं जोला उठा कर राजी हुआ चलने को, उसी वक्त तुम्हारा चेहरा मैंने देख लिया था, ये प्रशन तो उसी समय तुम्हारे भीतर था, अरे बुद्धु तुमने 6 महीने तक अपनी चाती क्यों जलाई, वहीं पूछ लिया होता, मैं जोला डाल कर फिर वहीं बैट जाता, किस बात का संकोच कर रहे थे तुम, लेकिन मैं प्रतिक्षा कर रहा था, कि देखों कब तक तुम पूछते हो, तो कल सुबह फर्क बता ही देता हूं तुम्हें, लेकिन हाँ, गाओं के बाहर बताऊंगा, सुबह समराठ जल्दे उठा, उत्सुक था जानने को कि क्या फर्क है, समराठ ने सोचा कि क्या फर्क हो सकता है, मुझे तो कुछ भी फर्क नहीं लगता, खाना जो मैं खाता हूं, वही वो खाता है, और मुझसे भी ज्यादा मांगे करता है, ये लाओ वो लाओ, मैं जिस कमरे में रहता हूं, उससे भी ज्यादा सुन्दर कमरे में रहता है वो, मेरा दो-तीन नोकरों से काम चल जाता है, ये पूरे दिन 15-20 नोकर साथ रखता है, इसकी जरूरतों का तो कोई अंत नहीं, मांगे ही चला जाता है, कपड़े इतने शान दाके मस्त बांसूरी बजाता रहता है, आज मैं भी देखू कि क्या फर्क बतलाता है, समराट सुबह सुबह सादू के कमरे में पहुँच गया, वहाँ जाकर देखा तो सादू ने वही पुराने कपड़े पहने हुए थे, जो वो उस विरिख्ष के नीचे बैठ कर पहनता था, उसी जोले को अपने एक हाथ में उठा रखा था, और दूसरे हाथ में बांसूरी लिए तैयार खड़ा हुआ था, समराट ने कहा, चलिए महाराज, दोनों महल के बाहर निकलाए, चलते चलते एक गाउं की नदी पार हो गई, कुछ देर बाद वे गाउं के बाहर आ ग और आगे नहीं, जो भी कहना है यहीं कह दो, सादो ने कहा, मैं तो आगे चलता हूं, तुम चलते हो की नहीं, समराट ने कहा कि मैं कैसे चल सकता हूं, मेरा महल, मेरी बीवी, मेरे बच्चे, मेरी धन, दोलत, सब कुछ मुझ से जुड़े हुए हैं, मैं तुम्हारी तरह फ परिस्थिती में खुश रह सकता हूँ, लेकिन तुम नहीं, जब मैं उस व्रिक्ष के नीचे रहता था, तब भी मस्ती से रहता था, और अपने जिंदगी के एक-एक पल को जीता था, जब मैं तुम्हारे महल में चला गया, वहां भी मैंने अपने अनमोल जीवन के एक-एक पूरी मस्ती और खुशी के साथ जिया, अब जब मैं कहीं और चला जाओंगा, तब भी ऐसे ही जीओंगा, हम जहां जिस वक्त रहते हैं, पूरे तरीके से वहीं रहते हैं, हम ना तो अपने बीते हुए कल के बारे में सोचकर पश्ठाताब करते हैं, और ना ही भुश्य के चिंता करके अपने वर्तमान को खराब करते हैं, हम तो बस आज में जीते हैं, क्योंकि हम समझ चुके हैं कि जीवन तो आज में हैं, अभी इसी पल को जीने में हैं, बस यही जोटा सा फर्क है तुझमे और मुझमें, कि तुम्हे परिस्थितियां चलाती हैं और हम चिंदिगी के सफर का एक हिस्सा मात्र है, अचानक समराट को महसूस हुआ, क्या रे, ये मैंने क्या कर दिया, इतने अदबुत आदमी को गवा दिया, छै मही ने इसके साथ सत्संग भी ना कर पाया, सत्संग करता भी क्या खाक, मेरे मन में तो यही चल रहा था कि ये तो ए अबा, नहीं महराज, आगे नहीं जाने दूँगा, सादू ने कहा, देख, मुझे कोई परेशानी नहीं है, ये रहा तेरा गोडा, मैं फिर इसी पर महल में वापस चला जाऊंगा, लेकिन फिर तुझे परेशानी होगी, ऐसा सुनते ही समराट के मन में वही विचाराया, क क्योंकि तू फिर नहीं सुदरेगा, फिर तुझे परेशानी होगी, और तू फिर से चिंता में पढ़ जाएगा, हमारा क्या, हम तो सन्यासी हैं, हमारे लिए तो महल और जंगल सब एक जैसे हैं, हमें कोई समस्या नहीं, क्योंकि जिसे समस्या है, वो सन्यासी नहीं है, मे देखता रहता है दोस्तों अगर हम अपने जीवन को भी देखें तो हमें हमारी परिस्थितियां चला रही है असलियत में एक इंसान अपनी परिस्थितियों का गुलाम होता है अगर परिस्थितियां अच्छे चल रही है तो वो बहुत खुश रहेगा लेकिन जैसे ही समय पल पर उठकर एक नए जीवन को देख सकता है, अपने स्वरूप को पहचान सकता है। जरा इस बारे में जरूर सोचना और आखिर में आप पाओगे कि तुम भी अपनी परिस्थितियों से बाहर निकल कर एक नए स्वरूप को एक नए जीवन को देखना तो चाहते हो लेकिन से साखशातकार करा दे। ऐसा कौन सा तरीका है? खुद से चिंतन करना, सोचना, चिंतन करने से ही आपको रास्ता मिलता है। मैं आपको सब कुछ नहीं बता सकता, सिर्फ एक राख दिखा सकता हूँ लेकिन उस पर चिंतन तो आपको ही करना होगा। तो दोस्तों कैसी लग किसी कहाने में तब तक के लिए अपना ख्याल लगें।